Hello everyone, welcome to Commerce Adda247। My name is Aman Mehta. और भाई ट्वेल्थ का रिजल्ट आने के जस्ट थोड़ी ही देर में आपका टेंथ क्लास का भी रिजल्ट आउट कर दिया है cbse ने। और आपको क्या करना है बेटा, cbse results dot N I C dot in पे आपको जाना है। इस वेबसाइट पे आपको टेंथ का भी और ट्वेल्थ का भी आपको लिंक मिल जाएंगे रिजल्ट्स के, एग्जामिनेशन रिजल्ट 2024, ठीक है। और यहाँ पे आपको तीन तीन आपको तीन टेंथ क्लास के रिजल्ट के लिंक मिलेंगे और तीन ही ट्वेल्थ क्लास के रिजल्ट के लिंक मिलेंगे, ताकि जो ट्रैफिक है वो ज़्यादा होने के कारण जो साइट है वो क्रैश ना हो जाए, इस वजह से, ठीक है। तो आप कोई से भी लिंक पर क्लिक करेंगे, टेंथ क्लास का यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है। तो आपको क्या करना है बेटा, आपको एंटर करना है रोल नंबर, आपको एंटर करना है स्कूल नंबर, आपको एंटर करनी है डेट ऑफ बर्थ। और डेट ऑफ बर्थ आप किस फॉर्मेट में करेंगे बेटा, D D M M Y Y में, ठीक है। यानी आपको पहले डेट लिखनी है, फिर आपको मंथ लिखना है और आपको फिर ईयर लिखना है जब आप पैदा हुए थे, ठीक है। एंड उसके बाद बेटा आपको क्या करना है बेटा, उसके बाद आपको एंटर करना है एडमिट कार्ड की आईडी। और जैसे ये चार चीज़ें आप ऐड कर दोगे बेटा, आप सबमिट कर देना। क्या कर देना बेटा, सबमिट कर देना, आपको आपका रिजल्ट शो हो जाएगा। ओके बेटा, तो ये चीज़ बेटा बहुत बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं आप लोगों के लिए भाई मैं बता रहा हूँ, अब लाइफ चेंजिंग होने वाली है। क्योंकि अभी तक आप क्या पढ़ रहे थे, आप मैथ्स पढ़ रहे थे, आप साइंस पढ़ रहे थे, आप सोशल साइंस पढ़ रहे थे, आप हिंदी पढ़ रहे थे, आप इंग्लिश पढ़ रहे थे, या कोई और आपका सब्जेक्ट जो मेन सब्जेक्ट तो यही थे। लेकिन अब आपको बेटा क्लास इलेवेंथ में जाने, जाना है। अब आपके पास ऑप्शन है, आप स्ट्रीम चूज करेंगे। अब आप ये सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ेंगे जो आप अभी तक पढ़ रहे थे, ठीक है। कई बच्चे मैथ्स से बहुत परेशान होते हैं कि भाई अब मैथ्स छोड़ देंगे, अब ऐसा कुछ पढ़ेंगे, ठीक है। पहली बात तो ये, कोई भी सब्जेक्ट बुरा नहीं होता बेटा। अब आपको देखना है कि आपको करियर में चाहिए क्या, आपको बनना क्या है, ठीक है। और आपके पास यहाँ पे ऑप्शन निकल के आते हैं, ठीक है। इसलिए अब आपके पास यहाँ पे ऑप्शन निकल के आते हैं कि आप साइंस लेंगे, कॉमर्स लेंगे या फिर आर्ट्स लेंगे। सबसे पहली चीज़ मैं आपको यही बोलूँगा, तीनों ही जो स्ट्रीम्स हैं वो अपने आप में कमाल की हैं, कोई किसी से कम नहीं होता। ये चीज़ मैंने देखी है कि बहुत सारे बच्चे फ़र्क करते हैं कि साइंस वाले तो भाई बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट, कॉमर्स वाले ठीक ही हैं, आर्ट्स वाले नालायक होते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है बेटा। आर्ट्स वाले बच्चे ही आईएएस ऑफिसर बनते हैं, जो भाई देश को चलाने में मदद करते हैं, ठीक है। बाकी साइंस और कॉमर्स वाले भी बनते हैं, लेकिन आर्ट्स वाले बहुत ज़्यादा बच्चे, और अल्टीमेटली चाहे साइंस से हो कॉमर्स से हो, आर्ट्स वाले ही तो पढ़ेंगे, ठीक है। आर्ट्स वाले सब्जेक्ट ही तो पढ़े जाएंगे उसमें बहुत ज़्यादा डोमिनेंटली, ठीक है। कॉमर्स वाले बच्चे जो हैं वो पूरी अर्थव्यवस्था संभालते हैं, इकोनॉमी संभालते हैं, पैसों को लेकर के पूरे देश के अंदर जो काम हो रहे होते हैं, सरकार भी क्या कहते हैं इनके ऊपर निर्भर होती है। और साइंस वाले स्टूडेंट्स जो होते हैं आगे चल के वो अपने जीवन में इतना कुछ बड़ा करते हैं कि वो पूरे जो देश है वो इन पे डिपेंडेंट होता है। तो ये तीनों ही स्ट्रीम अपनी अपनी जगह पे बेस्ट हैं और आप अपने करियर में अच्छा कर पाओगे और आप अपने क्या कहते हैं देश में योगदान कर पाओगे तीनों ही स्ट्रीम से, कोई भी कम ज़्यादा नहीं है। अब पॉइंट ये है कि सर हम डिसाइड कैसे करेंगे हमें साइंस लेनी है, हमें कॉमर्स लेनी चाहिए, आर्ट्स लेनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बोलूँगा कि कॉमर्स के साथ थोड़ी सी नाइंसाफ़ी होती है, क्योंकि साइंस आपने कहीं ना कहीं पढ़ा हुआ है, ठीक है। आर्ट्स के सब्जेक्ट आपने सोशल साइंस में अच्छी तरह पढ़े हुए हैं कई चीज़ें, ठीक है। वो अलग बात है कि बहुत आगे जा करके हमें डिटेल में इन दोनों में पढ़ना पड़ेगा, साइंस और आर्ट्स में, लेकिन कॉमर्स आपने नहीं पढ़ा होता बेटा।
आपको नहीं पता अकाउंट्स क्या होती है, तो आप पहली बार देखेंगे तो जो Commerce है वो बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस है आप लोगों के लिए। लेकिन मैं Commerce ही पढ़ाता हूँ, ठीक है, अकाउंट्स पढ़ाता हूँ मैं, बिजनेस स्टडीज़ भी क्या कहते हैं हमारे टीचर्स हैं, इकोनॉमिक्स भी हमारे टीचर्स पढ़ाते हैं। तो भाई ये जो Commerce स्ट्रीम है ये बहुत लाजवाब है। अगर आप Commerce के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर जाइए, ठीक है, कि भाई दो तरह की आपको क्या कहते हैं वीडियोज़ यहाँ पे मिल सकती हैं कि Commerce क्यों लें या फिर कैसे डिसाइड करें अपनी स्ट्रीम, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी, तो लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और अपना रिजल्ट ज़रूर शेयर करें कैसा रहा आपका रिजल्ट। एंड सभी को फिर से मैं एक बार बोलना चाहूँगा कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप लोगों ने बहुत मेहनत करी और अब आपका लाइफ, आपके लाइफ में एक बहुत बड़ा चेंज आने वाला है इन स्ट्रीम्स के माध्यम से, और आप अपनी जर्नी एक अलग दिशा में तय करेंगे और बहुत ही बढ़िया दिशा होनी चाहिए वो, ठीक है। All the best, thank you so much for watching this video, bye bye.